एक बार इस तरह से बनाए आलू gobhi ki sabji, खाने में स्वाद आ जाएगा। तो देख सकते हैं जो हमारा आलू gobhi ka sabji है बहुत ही टेस्टी बना है और देखने में भी कितना सुंदर लग रहा है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम दो से तीन चम्मच सरसों का तेल लिए हैं। इसमें हम गोभी को हम फ्राई कर लेंगे। तो गोभी को हम छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिए थे और इसको ज़्यादा बारीक नहीं काटना है, थोड़ा सा मोटा ही काटेंगे, थोड़ा सा बड़ा बड़ा रहने देंगे और इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो देख सकते हैं हमारा गोभी यहाँ पे फ्राई हो चुका है फ्रेंड्स। तो हम गोभी को निकाल लेंगे और यहीं पे हम आलू को भी फ्राई कर लेंगे। तो आलू को हम बॉईल करके नहीं लिए हैं, कच्चे आलू को ही काट करके अच्छे से धो धा के ले लिया है। इसको भी हम फ्राई कर लेंगे एक से डेढ़ मिनट। तो आलू बहुत ही कम तेलों में अच्छे से फ्राई हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा एक चम्मच के जितना सरसों का तेल फिर से डाल रही हूँ और आलू को हम फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा आलू भी फ्राई हो चुका है, तो इसको भी निकाल लेते हैं। अब हम मसाला रेडी करेंगे। तो सबसे पहले हम आलू को निकाल लेते हैं, उसके बाद मसाला रेडी करेंगे। तो यहाँ पे हम तेल ले लिए तीन से चार चम्मच। यहीं पे हम एक तेज़ पत्ता लिए हैं, यहीं पे हम आधा चम्मच जीरा लिए हैं। इसको अच्छे से भून लेते हैं। ग्रेवी के लिए हम प्याज लिए हैं और जो गोभी का डंठल था उसको भी हम छोटे-छोटे कट करके ले लिए हैं और हरी मिर्ची है दो से चार। इस सबको हम अच्छे से भून लेंगे। गोभी का जो डंठल होता है उसको बिल्कुल भी फेंकिएगा नहीं, प्याज के साथ ही भून दीजिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट है और ग्रेवी का थिकनेस के लिए बहुत ही अच्छा होता है। और गोभी का जो डंठल होता है खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो इसको भी हम बहुत ही अच्छे से भून लेते हैं प्याज और जो गोभी का डंठल था। तो देख सकते हैं कितने अच्छे से भुन गया। यहीं पे हम नमक डाल देंगे और यहाँ पे मैं मिक्स मसाला डाल रही हूँ। इसमें मिर्ची, धनिया, हल्दी सब होता है, गरम मसाला सब कुछ होता है। तो यहाँ पे मैं तीन चम्मच के जितना ये डाल दी हूँ। अब इसको हम थोड़ी देर के लिए भून लेते हैं। यहीं पे मैं थोड़ा सा हल्दी डाल रही हूँ क्योंकि हल्दी थोड़ा सा कम लग रहा था इसमें, तो आधा चम्मच मैं हल्दी डाल दी हूँ। इसको मसाले को हम बहुत ही अच्छे से भून लेते हैं जिससे कि सब्जी का जो खुशबू है वो दो गुना बढ़ जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैं दो से तीन मिनट में मसाले को बहुत ही अच्छे से भून चुकी हूँ। यहीं पे हम डाल देंगे गोभी। तो अभी हम आलू नहीं डालेंगे क्योंकि आलू पहले डालेंगे तो आलू एकदम भरता बन जाएगा, तो अच्छा नहीं लगेगा देखने में सब्जी, इसलिए हम पहले गोभी को डाल करके और इसको थोड़ा सा भून लेते हैं। थोड़ा सा गोभी भून गया तो यहीं पे मैं थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ और इसको मिक्स कर देती हूँ एक बार।
गोभी को पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है तो इसको ढक देते हैं, थोड़ा सा हल्का सा भाप बन रहा है। इसको हम थोड़ा सा चला के अब हम इसमें आलू डाल देंगे। तो ये आधा से थोड़ा सा ज़्यादा ये पक चुका है, थोड़ा सा और गोभी पकेगा। तो इसमें हम ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि मैं ज़्यादा ग्रेवी वाला नहीं बनाऊँगी, थोड़ा सा सूखा टाइप का बनाऊँगी। तो यहीं पे मैं आलू डाल रही हूँ फ्रेंड्स, और इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। ऐसे आप लोग आलू gobhi ki sabji बनाइएगा, आप लोगों को ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी क्योंकि बहुत ही लाजवाब सब्ज़ी बनती है। तो यहाँ पे हम सारे मसाले और गोभी आलू सबको मिक्स कर दिए, यहीं पे हम पानी डाल देते हैं। तो पानी आप अपने अनुसार डाल सकते हैं जितना आपको ग्रेवी चाहिए। तो इसको हम अच्छे से एक बार चला देते हैं, फिर इसको ढक करके कम से कम हम पाँच से सात मिनट तक इसको अच्छे से पकने देंगे। तो इसको हम ढक देते हैं। तो एक बार इसको हम बीच में चला करके देख लेते कि हमारा सब्ज़ी हुआ है कि नहीं। तो अभी थोड़ा सा और ये सब्ज़ी होगा क्योंकि आप लोग देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा ग्रेवी ज़्यादा है, तो इसको मैं थोड़ा सा और होने दूँगी। और जो गोभी का डंठल है वो भी अभी नहीं सीझा है, तो इसको हम सीझने देंगे। तो इसको ढक करके और दो चार मिनट और पका लेंगे। तो अब यहाँ पे तीन मिनट हो गया है फ्रेंड्स, फिर से सब्ज़ी को चेक कर लेते हैं। अब हमारा गोभी है वो बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया, क्योंकि जब गोभी पक जाते तो वो देखने से लग जाता है कि ये जो हमारा गोभी है बहुत ही अच्छे से सीज चुका है। तो देख सकते हैं मैं काट रही तो ये आसानी से कट रहा है, आलू भी तो पक ही गया है। तो अब हमारा सब्ज़ी बन करके रेडी है। तो यहीं पे हम थोड़ा सा अदरक लहसुन को कूच करके ले लिए हैं सिलबट्टे पे, और यहीं पे थोड़ा सा धनिया पत्ता है ये भी डाल दी हूँ मैं। अब इसको अच्छे से एक बार चला देते हैं। अब हमारी सब्ज़ी है बन करके रेडी है। आप लोग इसको चावल के साथ खाइए, रोटी पराठे किसी के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं। बहुत ही लाजवाब लगता है आलू गोभी की ये सब्ज़ी, और ये थोड़ा सा ग्रेवी वाला भी होता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर न्यू है तो, और अपने दोस्तों में मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।